नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है tarun yadav. स्वागत करते हैं आप सभी को हमारे YouTube channel IQ mentor में। आज तारीख 6 अप्रैल 2021 और लेकर के हाजिर हो गए आज के फिर से बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs को, जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। दोस्तों, आपको हमारे चैनल पर current affairs के साथ साथ स्टडी जी को भी देखने को मिलेगा, जो बेस्ड होगा आपके लेटेस्ट एग्जामिनेशन ट्रेंड पे। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। बट शुरुआत करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि Video को पूरा देखिएगा और Video अगर आपको पसंद आती है तो Video को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और अगर आप चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन कहता है, महाराष्ट्र के नए गृह मंत्री कौन होंगे? तो महाराष्ट्र के नए गृह मंत्री दिलीप पाटिल होंगे। कौन होंगे दोस्तों? दिलीप पाटिल होंगे। अब महाराष्ट्र के नए गृह मंत्री बनेंगे तो आइए महाराष्ट्र के स्टैटिक जीके को भी जान लेते हैं। तो पूछा जाता है exam में दोस्तों कि महाराष्ट्र के सीएम कौन है? तो सीएम का नाम है दोस्तों उद्धव ठाकरे। महाराष्ट्र की राजधानी पूछ ले तो मुंबई है। इसके अलावा दोस्तों महाराष्ट्र की लोकसभा में 48 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, विधानसभा में 288 सीटें हैं और विधान परिषद में कुल 78 सीटें हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें महाराष्ट्र की प्रमुख जातियों जनजातियों की, तो महाराष्ट्र में दोस्तों वारली जनजातियां पाई जाती है, भील जनजाति पाई जाती है, कोली जनजाति पाई जाती है, हलबा जनजाति पाई जाती है, चौधरा जनजाति पाई जाती है और ओरोन जनजाति पाई जाती है। इसके अलावा अगर हम बात करें महाराष्ट्र के प्रमुख नेशनल पार्क की या फिर महाराष्ट्र के प्रमुख राष्ट्रीय अभ्यारण्य की, तो दोस्तों महाराष्ट्र में बोरीवली नेशनल पार्क है, यानी कि जिसको हम लोग संजय गांधी नेशनल पार्क के नाम से भी जानते हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र में ही दोस्तों चांदोली नेशनल पार्क भी है, तदोबा नेशनल पार्क भी है, गुगामल नेशनल पार्क भी है और नवागांव भी नेशनल पार्क भी है। इसके अलावा दोस्तों महाराष्ट्र में मेलघाट राष्ट्रीय अभ्यारण्य भी पाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों अभी रिसेंटली भारत के पहले ई संसाधन केंद्र न्याय कौशल का उद्घाटन कहां किया गया है? तो दोस्तों नागपुर में ही किया गया है। इसके अलावा दोस्तों महाराष्ट्र ने एमएसएमई के तहत रोजगार देने में शीर्ष स्थान भी प्राप्त किया है। और दोस्तों महाराष्ट्र ने महा आवास योजना नाम की एक नई ग्रामीण आवास परियोजना की भी अभी हाल ही में शुरुआत की है। इसके अलावा महाराष्ट्र के कान्हल गांव को एक वन्य जीव अभ्यारण्य भी घोषित किया गया है। इसके अलावा दोस्तों आरबीआई ने महाराष्ट्र के कराडा सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। और अभी रिसेंटली दोस्तों हाल ही में महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री विष्णु सावरा का हाल ही में निधन हो गया है। और दोस्तों महाराष्ट्र ने रक्त की खरीद पर कोई शुल्क ना लेने की घोषणा कर दी है। इसके अलावा दोस्तों महाराष्ट्र में स्थित गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम भी बदल दिया गया है। ठीक है, अब चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि किस पार्टी के संस्थापक सदस्य भगवती सिंह का निधन हो गया है? तो दोस्तों समाजवादी पार्टी के संस्थापक सदस्य और यूपी के पूर्व मंत्री भगवती सिंह का अभी निधन हो गया है। अगर exam में पूछा जाए दोस्तों कि समाजवादी पार्टी के फाउंडर कौन है, तो समाजवादी पार्टी के फाउंडर मुलायम सिंह यादव हैं। ठीक है, अब बढ़ते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है कि 1 बिलियन ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी कौन बनी है? तो 1 बिलियन का ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी दोस्तों फ़ोन पे बनी है। ठीक है ना, यूपीआई के माध्यम से 1 बिलियन ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी फ़ोन पे बनी है। और ये उपलब्धि दोस्तों कंपनी ने मार्च 2021 में ही पूरी कर ली थी। अगर बात करें दोस्तों यूपीआई की, तो यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है दोस्तों यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। क्या होता है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस हुआ करता है। अब दोस्तों जिस कंपनी ने इस ये इस टारगेट को पूरा किया है, इतने बड़े लक्ष्य को उसने हासिल किया है फ़ोन पे ने, तो फ़ोन पे के बारे में भी जान लेते हैं। तो फ़ोन पे के सीईओ के बारे में पूछा जाए तो कौन है दोस्तों? समीर निगम है। और अगर पूछा जाए कि फ़ोन पे का मुख्यालय कहाँ है, तो फ़ोन पे का मुख्यालय दोस्तों बेंगलुरु कर्नाटका में है। ठीक है, अब एक नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको डबल स्टार बना करके नोट कर लीजिएगा, पक्का है यूपीएसआई में शिक्षक भर्तियों में सीजीएल और सीएचएसएल में ये क्वेश्चन छपा हुआ आपको देखे, देखने को मिलेगा। ठीक है, क्वेश्चन क्या है दोस्तों? मनोहर पर्रिकर ब्रिलियंट माइंड सिंपल लाइफ पुस्तक किसने लिखी है? तो दोस्तों मनोहर पर्रिकर ब्रिलिएंट माइंड सिंपल लाइफ नाम की पुस्तक नितिन गोखले ने लिखी है। यह पुस्तक दोस्तों भारत के पूर्व रक्षा मंत्री और गोवा के चार बार मुख्यमंत्री रहे मनोहर पर्रिकर के लिए एक श्रद्धांजलि है, जो मुख्यमंत्री बनने वाले पहले आईआईटीएन है। ठीक है, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि किस देश के नोबेल पुरस्कार विजेता इसामु अकासाकी का निधन हो गया है? तो दोस्तों जापान देश के नोबेल पुरस्कार विजेता इसामु अकासाकी का निधन हो गया है। इनको दोस्तों फिजिक्स के क्षेत्र में क्या मिला था? नोबेल मिला था। ठीक है ना, भौतिकी में 2014 में नोबेल पुरस्कार के सह विजेता रहे जापानी भौतिक विज्ञानी इसामु असाका, अकासाकी का भी हाल ही में निधन हो गया है। अब दोस्तों ये जापान के थे, तो आइए जापान के स्ट्रेटजी को भी जान लेते हैं। तो जापान की राजधानी पूछी जाए तो दोस्तों टोकियो है, टोक्यो है। और अगर करेंसी पूछी जाए तो येन है। और प्रधानमंत्री का नाम पूछा जाए दोस्तों तो योशिदा सुगा है। क्या दोस्तों? योशिदे सुगा है। इसके अलावा दोस्तों अभी जापान ने 2030 तक पेट्रोल कारों को बंद करने की घोषणा कर दी है। और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार बना लीजिएगा दोस्तों कि 2021 में फीफा वर्ल्ड कप क्या है, फीफा क्लब विश्व कप की मेजबानी कौन करेगा? तो जापान करेगा। इसके अलावा दोस्तों जापान ने अपने रक्षा बजट में लगातार नौवीं बार बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। और इसके अलावा दोस्तों जापान ने 2023 तक लकड़ी के बने दुनिया के पहले उपग्रह को विकसित करने की घोषणा कर दी है। और इसके अलावा दोस्तों भी हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट किसका है? तो जापान का ही है। इसके अलावा दोस्तों भारत को कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए जापान 2113 करोड़ रुपए के ऋण सहायता प्रदान करेगा। इसके अलावा दोस्तों हेनले पासपोर्ट इंडेक्स के अनुसार जापान शीर्ष नंबर पर रहा है। और भारत ने दोस्तों सूचना और संचार प्रौद्योगिकी यानी आईसीटी क्षेत्र में जापान के साथ एक अभी रिसेंटली एक समझौता किया है। ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों कुशल श्रमिकों के प्रोत्साहन के लिए दोस्तों भारत ने जापान के साथ एक समझौता किया है। ठीक है, देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस 4 अप्रैल को मनाया गया है। ठीक है ना। और अगर पूछा जाए exam में कि पहली बार अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस कब मनाया गया था, तो पहली बार दोस्तों ये 4 अप्रैल 2006 को मनाया गया था। अगर पूछा जाए exam में दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस की थीम क्या है, तो थीम है दोस्तों दृढ़ता, साझेदारी और प्रगति। क्या है दोस्तों? दृढ़ता, साझेदारी और प्रगति है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है नौसेना के जहाजों को हमलों से बचाने के लिए नए किस्म के रॉकेट को किसने विकसित किए हैं? तो दोस्तों नौसेना के जहाजों को हमलों से बचाने के लिए नए किस्म के रॉकेट को डीआरडीओ ने विकसित किया है। डीआरडीओ का मतलब दोस्तों रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन, ठीक है ना। इसने जोधपुर स्थित एक प्रयोगशाला में नौसेना के जहाजों को शत्रु के प्रक्षेपास्त्रों हमलों से बचाने के लिए नए किस्म के रॉकेट को विकसित किए हैं। अगर बात करें दोस्तों डीआरडीओ की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठावन को की गई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो इसका मुख्यालय है आपका न्यू दिल्ली में। कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी है। कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि किस देश के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव को भारत की दो दिन की यात्रा पर आए हैं? क्या है क्वेश्चन कि किस देश के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव भारत की दो दिन की यात्रा पर आए हैं? तो दोस्तों रशिया देश के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव भारत की दो दिन की यात्रा पर आए हैं। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने बताया कि इस यात्रा से द्विपक्षीय संबंधों के महत्वपूर्ण आयामों पर चर्चा के साथ ही आगामी भारत रूस वार्षिक सम्मेलन की तैयारियों की भी समीक्षा की जाएगी। इसी साथ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि किस योजना के तहत पांच वर्षों में 25,500 करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि जारी की गई है? तो दोस्तों स्टैंड अप इंडिया योजना के तहत पांच वर्षों में 25,500 करोड़ रुपए से अधिक की धनराशि जारी की गई है। स्टैंड अप इंडिया योजना के अंतर्गत दोस्तों जो सार्वजनिक क्षेत्रों के प्रत्येक बैंक की शाखा को कम से कम एक अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के उद्यमी और कम से कम एक महिला उद्यमी को 10 लाख से 1 करोड़ रुपए के बीच की धनराशि ऋण के रूप में जारी करनी होती है। इसके अलावा अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस कब मनाया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस 5 अप्रैल को मनाया गया है। और अगर पूछा जाए दोस्तों कि पहली बार कब मनाया गया था, तो पहली बार दोस्तों ये 2020 में मनाया गया था। और 2021 में दोस्तों दुनिया भर में दूसरा संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस उत्सव मनाया जा रहा है। मतलब जो इस बार मनाया गया था ये दूसरा था और 2020 में जो मनाया गया था दोस्तों वो आपका पहला था अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस। अब बढ़ते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि हाल ही में किस देश ने एच वन बी वीजा पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया है? दोस्तों अमेरिका देश ने एच वन बी वीजा पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया है। अब अमेरिका ने प्रतिबंध हटाया है तो आइए अमेरिका के स्टडी को भी जान लेते हैं। तो पूछा जाता है एग्जाम में दोस्तों कि अमेरिका की राजधानी क्या है? तो अमेरिका की राजधानी दोस्तों वॉशिंगटन डीसी है और इसकी करेंसी अगर पूछी जाए तो अमेरिकन डॉलर है। और पूछा जाए दोस्तों कि अगर अमेरिका के वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है तो जो बाइडन है। इसके अलावा दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा प्लास्टिक कचरे का निर्माता कौन बना है? तो अमेरिका बना है। इसके अलावा forest man of India Javed Payong की कहानी दोस्तों अमेरिका के पाठ्यक्रम में शामिल की गई है। इसके अलावा मैकब्राइड अमेरिका की पहली ट्रांसजेंडर सीनेटर बनी है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो बाइडेन ने अमेरिकी चुनाव के इतिहास में सबसे ज्यादा वोट हासिल करने का रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिया है।
और अमेरिका की अंतरिक्ष यात्री ने स्पेस में उगाई गई मूली की फसल काटी है। किसकी? मूली की फसल को काटी है। इसके अलावा दोस्तों भारत ने अमेरिका के साथ बौद्धिक संपदा सहयोग समझौते पर भी हस्ताक्षर किए हैं। और दोस्तों अमेरिकी स्पेस फोर्स ने अपने जवानों को नया नाम दिया है और वो नाम क्या दिया है? The guardians. क्या है नाम उसका? The guardians है, अपनी अमेरिकी स्पेस फोर्स ने दिया है। इसके अलावा दोस्तों मलाला यूसुफई स्कॉलरशिप एक्ट देश की संसद ने पास किया है, तो दोस्तों अमेरिका देश की संसद ने पास किया है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि किस देश ने हांगकांग की चुनावी प्रणाली में विवादास्पद परिवर्तन वाले प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो दोस्तों चाइना देश ने हांगकांग की चुनावी प्रणाली में विवादास्पद परिवर्तन वाले प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। अब चाइना ने यह मंजूरी दी है तो आइए चाइना के स्टैटिक जीके को भी जान लेते हैं। तो चाइना की स्टैटिक जीके में पूछा जाता है कि चाइना की राजधानी क्या है, तो राजधानी दोस्तों बीजिंग है। अगर करेंसी पूछी जाए तो रेनमिनबी है और राष्ट्रपति का नाम पूछी जाए तो शी जिनपिंग है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अभी रिसेंटली चाइना के पहले मंगल मिशन जो लॉन्च किया था उसने, तो चाइना के पहले मंगल मिशन का नाम था लियोनवेन वन। क्या था दोस्तों? लियोनवेन वन। इसके अलावा चंद्रमा के लिए अपना पहला अंतरिक्ष यान चांग ई फाइव भी चाइना ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है। और चंद्रमा पर झंडा फहराने वाला दूसरा देश कौन बना है? तो चाइना ही बना है। इसके अलावा कृत्रिम सूर्य परमाणु संलयन रिएक्टर को सफलतापूर्वक चाइना ने संचालित भी किया है। और दोस्तों चाइना ने विश्व के सबसे बड़े रेडियो टेलीस्कोप का भी निर्माण किया है। इसके अलावा दोस्तों चाइना ने हिंद महासागर में अपनी हिंद महासागर में पानी के अंदर ड्रोन का एक बड़ा बेड़ा भी तैनात किया है। और तो और दोस्तों टेस्ला ने अपने सबसे बड़ी सुपर चार्जर सुविधा भी चाइना में शुरू की है। और दोस्तों चाइना ने वायरस विज्ञानी शी झोंगली को सम्मानित किया है। इसके अलावा दोस्तों चाइना ने प्रदूषण फैलाने वाली इकाइयों को ट्रैक करने के लिए एक नया प्लेटफॉर्म भी शुरू किया है। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भारत के पहले पर्यावरण मंत्री का हाल ही में निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो दोस्तों भारत के पहले पर्यावरण मंत्री जिनका नाम है क्या? दिग्विजय सिंह झाला, इनका अभी हाल ही में निधन हो गया है, ठीक है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इसी साथ हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है ये देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है किस राज्य में अडानी ग्रुप को एक हज़ार एक सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का हाईवे का ठेका मिला है? तो दोस्तों उड़ीसा राज्य में अडानी ग्रुप को एक हज़ार एक सौ उनहत्तर करोड़ रुपए का हाईवे का ठेका मिला है। अब दोस्तों उड़ीसा में यह ठेका मिला तो आइए उड़ीसा के स्टडी जी को भी जान लेते हैं। तो दोस्तों उड़ीसा की राजधानी अगर पूछी जाए तो भुवनेश्वर है। इसके अलावा अगर पूछा जाए उड़ीसा के मुख्यमंत्री का नाम क्या है तो नवीन पटनायक है। और अगर गवर्नर का नाम पूछा जाए दोस्तों तो गणेशी लाल है। इसके अलावा उड़ीसा के लोकसभा में इक्कीस सीटें हैं, राज्यसभा में दस सीटें हैं और विधानसभा में दोस्तों सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस सीटें हैं। इसके अलावा अगर बात करें उड़ीसा के प्रमुख नृत्य की तो उड़ीसा के प्रमुख नृत्य में से उड़ीसी है, छऊ है, मयूर है और कोयल है। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें उड़ीसा के प्रमुख मंदिरों की तो उड़ीसा के प्रमुख मंदिरों में कोंकण का सूर्य मंदिर है। इसके अलावा अगर बात करें उड़ीसा के प्रमुख नेशनल पार्क की तो उड़ीसा में दोस्तों सिमलीपाल नेशनल पार्क है और भितरकनिका नेशनल पार्क है।
इसके अलावा भी रिसेंटली दोस्तों उड़ीसा में प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उड़ीसा राज्य में आईआईएम संबलपुर की स्थायी परिसर की आधारशिला भी रखी है। इसके अलावा दोस्तों अभी रिसेंटली उड़ीसा में रामलिंगेश्वर पार्क का भी उद्घाटन किया गया है। और दोस्तों उड़ीसा ने दिव्यांग व्यक्ति से शादी करने के लिए सामान्य व्यक्ति को ढाई लाख रुपए देने का फैसला किया है। इसके अलावा दोस्तों उड़ीसा राज्य में भारत का पहला फायर पार्क स्थापित किया गया है। और दोस्तों उड़ीसा में ही बिंदु सागर सफाई परियोजना का भी शुभारंभ हुआ है। इसके अलावा दोस्तों उड़ीसा ने मौजूदा शैक्षणिक सत्र में मैट्रिक के छात्रों के लिए परीक्षा शुल्क को माफ कर दिया है। और दोस्तों एम्स भुवनेश्वर ने लगातार तीसरी बार कायाकल्प पुरस्कार भी जीता है। देन हमारा आज का नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन कहता है कि किस बैंक के अध्यक्ष आर के छिब्बर का कार्यकाल छह महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर बैंक के अध्यक्ष आर के छिब्बर का कार्यकाल छह महीने के लिए बढ़ा दिया गया है। अगर बात करें जम्मू एंड कश्मीर बैंक की तो इसकी स्थापना कब होती है? तो उन्नीस सौ अड़तीस में हुआ करती है। और इसका अगर हेडक्वार्टर पूछ लिया जाए तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों? तो श्रीनगर में है। कहाँ पे है? श्रीनगर में इसका हेडक्वार्टर है। ठीक है, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, सभी दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और अगर आपको कोई सवाल है या कोई सुझाव है तो वो भी हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके दे सकते हैं। और अगर आप इन सभी वीडियोस की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर कैपिटल लेटर में जे ओ I N join लिख करके मैसेज करेंगे तो हम आपको अपने WhatsApp group I Q mentor study group में ऐड कर देंगे, जहां पे आपको हमारे सारे ही वीडियो, वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। साथ ही आपको अपकमिंग एग्जामिनेशन की डिटेल्स, अपकमिंग वैकेंसीज की डिटेल्स, अपकमिंग सिलेबस की डिटेल्स, लेटेस्ट सिलेबस की डिटेल्स, आपके coaching material, study material, test material, बहुत सारी चीज़ें आपको दी जाती है फ्री ऑफ कॉस्ट में हमारे इस ग्रुप में। इसके अलावा दोस्तों आप हमको इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम के सर्च बॉक्स में जाए, वहाँ टाइप करें IQ MENTOR, वहाँ पे हमें फॉलो किए करें और वहाँ पे हमारे पोस्ट के माध्यम से डेली आपको कुछ ना कुछ नया जानने और सीखने को मिलेगा जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। तो दोस्तों thanks for watching our video. अब खत्म करते हैं आज के सेशन में, तब तक अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद दोस्तों।